Hello friends, welcome to Shalini DElEd classes. आप सब अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई भी डेली बेसिस पे कर रहे होंगे, ऐसा मैं आशा करती हूँ आप सबसे। ओमिक्रॉन और कोरोना से दूर रहिए, बी सेफ रहिए, पढ़ाई को अपने टाइम टू टाइम करते रहिए, क्योंकि फेब में कुछ पेपर होने हैं 2019 बैच DELED के, उनके बाद ये मार्च का आपका चुनाव का रिजल्ट है, अप्रैल का आपका सेमेस्टर कंप्लीट होगा, फिर आपके पेपर और टीचिंग वगैरह ये सब प्रोसेस होगा। फिलहाल अभी आपके पास वक्त है, आप अच्छे से बी फोकस होकर अपनी पढ़ाई पे फोकस्ड रहिए कि आपके सिलेबस क्लियर रहें, आपकी जितनी सीरीज़ है, जितने भी क्वेश्चंस हैं, जो जो आप पढ़ना चाहते हैं कि हाँ ये चीज़ें हैं, मुझे ये चीज़ कंप्लीट करनी है एग्ज़ाम से पहले, वो सब आप कंप्लीट करके अपना तैयार रहिए। पेपर जब भी होगा आपको पंद्रह दिन पहले पता चल जाएगा, तो आप उसके लिए बेफिक्र रहिए, अफवाहों में मत जाइए। पेपर अभी नहीं होने वाला, पीएनपी इतनी खाली नहीं, वो टाइम पे कुछ करती ही नहीं है। ये बहुत एक दिक्कत की बात है DELED के लिए, तो इसलिए मैं बता रही हूँ अभी आप पढ़ाई पे करिए, पहले पढ़ लीजिए, फिर उसके बाद ना ये सारी चीज़ें टाइम टू टाइम हो जाएंगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है पहले, लेकिन आप फोकस्ड होकर अपनी चीज़ों को तैयार कर लीजिए। फ़र्स्ट सेमेस्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार बोल रही हूँ, सबसे इंपॉर्टेंट 1st semester है, ठीक है बात। अब मैं आपको ये बताने जा रही हूँ कि आज का जो टॉपिक है वो मैंने क्या लिया है। आज का जो टॉपिक आप देख रहे हैं, मैंने यहाँ पे शिक्षण प्रविधियाँ क्या हैं उनसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनको कवर करने की कोशिश की। बहुत इंपॉर्टेंट है, DELED में बहुत पूछा जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, DELED में बहुत आता है, इससे क्वेश्चंस बहुत आते हैं और टेट सुपर टेट में भी बहुत भरमार है, इस, इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस आस्क किए जाते हैं। आप शालिनी DELED क्लास के साथ बने हुए हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब बिल्कुल ना भूलें। चलिए हमने टॉपिक की तरफ आगे बढ़ते हैं कि आज का जो टॉपिक है ये शिक्षण अधिगम की क्लास है, पेपर टू है, पचास नंबर का पेपर आएगा। ये स्कोरिंग सब्जेक्ट है, अच्छा नंबर दिलाता है, forty five, forty six, forty eight तक भी हाईएस्ट नंबर मिले हैं बच्चों को। तो ये मत सोचिए कि बस हम दो लाइन में कुछ भी लिख के चले, नहीं ऐसा नहीं है, कुछ भी लिखने से काम नहीं बनेगा, आपको फैक्चुअल चीज़ें लिखनी होगी। तो चलिए हम टॉपिक में देखते हैं, डिटेल में डिस्कस करते हैं। आज का जो टॉपिक है वो यहाँ पर है कि शिक्षण प्रविधियाँ क्या हैं, ये टीचिंग के जो प्रिंसिपल्स होते हैं उनके बारे में हम जानेंगे कि ये क्या चीज़ें हैं। शिक्षण प्रविधि का अर्थ समझते हैं। हर एक टॉपिक को कंडक्ट करने से पहले हम उसके अर्थ पे डिस्कस करते हैं, क्योंकि अर्थ ही मेनली पूछा जाता है। ये सारी चीज़ें एग्जामिनर जब आता है तो वो नॉर्मली पूछ लेता है, इसलिए आप अभी से ध्यान रखते चलिए। शिक्षण प्रविधि का अर्थ है एक ऐसी योजना, एक ऐसी प्लानिंग से है जो शिक्षकों द्वारा अपने शिक्षण कार्य में निश्चित लक्ष्यों की पूर्ति के लिए काम में लाई जाती है। बहुत ही सिंपल टर्म में मैंने आपको समझाने की कोई कोशिश की हुई है कि शिक्षण प्रविधि का अर्थ होता है, उसकी मीनिंग होती है कि ऐसी योजना, एक ऐसी प्लानिंग है जो टीचर के द्वारा, टीचर के थ्रू अपने शिक्षण में कार्यों में निश्चित लक्ष्य यानी कि फिक्स एम को पाने के लिए काम में लाई जाती है। अगर आप शिक्षण क्लास में दे रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपका कोई ना कोई लक्ष्य होगा, आपका एक फिक्स लक्ष्य होगा कि हम ये चीज़ जब पढ़ा रहे हैं या शिक्षण दे रहे हैं बच्चों को तो हमको उस एम तक पहुंचना है। तो उसके लिए आप कुछ प्लानिंग कर कर आप क्लास में जाएंगे। आप अचानक ऐसे जाके कुछ भी पढ़ा के कितने दिन आएंगे, एक से दो दिन आ सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं चल सकता है ना। आप प्राइवेट में हो या गवर्नमेंट में हो ये मैटर नहीं करता है, ये है कि आप जब जा रहे हैं तो आप एक प्री प्लानिंग वे में जाएंगे और अपने एम तक पहुंचने के लिए एक एक कदम आगे बढ़ेंगे। तो उन काम के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट बात है। आगे देखते हैं क्या दिया है। यदि इसी को हम दूसरे शब्दों में बताएं तो शिक्षण प्रविधि एक ऐसी योजना है कि आप डेफिनेशन के तौर पर ले सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिससे एक शिक्षक, जिससे एक टीचर अपने शिक्षण के कार्य का लक्ष्य प्राप्त करता है, अपने टीचिंग के पूरे काम का वो एम तक पहुंचता है और शिक्षण कार्य का अंतिम लक्ष्य प्रत्येक छात्र को किसी भी तरीके से शिक्षित करना। और टीचर का जो लक्ष्य है, जो लास्ट, जो अंतिम एम है, वो क्या है कि हर एक, प्रत्येक इंपॉर्टेंट है, प्रत्येक बच्चे को किसी भी तरीके से, एनी वे से उसको शिक्षित करना है। किसी भी तरीके से मतलब है कि जैसे हर एक क्लास में 10 से 15 बच्चे हैं तो अलग-अलग धर्म के, अलग-अलग कास्ट के हैं, अलग-अलग रहन-सहन के, अलग-अलग माइंडसेट के हैं, अलग-अलग उनकी इंटेलिजेंस है। तो उसका टीचर का एम ये होना चाहिए कि जब वो क्लास में पढ़ाने जा रहा है तो वो अपने एम तक ये रहे कि वो हर एक बच्चे का पर्टिकुलर विकास करे, उनको शिक्षित करे। ठीक है बात, आगे देखते हैं। अब यहाँ पर हमने पहले अर्थ समझा, अब हम उनकी विशेषताओं के बारे में जानेंगे कि क्या विशेषताएं हैं, शिक्षण प्रविधि की विशेषताएं क्या हैं। इंपॉर्टेंट है, आपको टिप्पणी में आ सकता है, अभिप्राय में तो आपको अर्थ आएगा 2 नंबर 1 नंबर में, आपको ऑब्जेक्टिव में भी कुछ चीज़ें वैसे पूछ सकता है, लेकिन ये सारे जो क्वेश्चंस होते हैं ये 1 नंबर 2 नंबर वाले होते हैं, जिनमें आपको एक पैराग्राफ 2 पैराग्राफ समथिंग ऐसा लिखना होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। शिक्षण की सबसे अच्छी वह प्रविधि जो पूर्व लक्ष्यों की प्राप्ति में सहायक हो सके। शिक्षण की सबसे अच्छी प्रविधि वह है, शिक्षण जो हम दे रहे हैं उनकी सबसे अच्छी प्रविधि वह है कि जो पूर्व लक्ष्यों को प्राप्ति में सहायक हो। जो कोई जो पहले से हमारे प्री प्लान लक्ष्य हैं कि हमको ये एम तक पहुंचना है, उनको पाने में हेल्पफुल हो, ऐसी होनी चाहिए। फिर दूसरा है कि शिक्षण की उत्तम प्रविधि विद्यार्थियों में वांछित गुणों का विकास करती है। जो शिक्षण की उत्तम प्रविधियां होती हैं वो बच्चों में एक वांछित मतलब अच्छा पूरा कंप्लीट एक सर्वांगीण विकास के गुणों का विकास करने में मदद करती है, इसलिए चाहिए। तीसरा है एक उत्तम शिक्षण प्रविधि वह होती है जो विद्यार्थियों को पढ़ाई के लिए प्रेरित करती है, उनको मोटिवेट करती है, उनको इंस्टिंक्ट करती रहती है कि हाँ मुझे इस एम तक जाना है, इस प्रविधि से ये होगा, इस तरीके से ये होगा, तो उनको बार-बार वो मोटिवेट करती रहती हैं। एक अच्छी शिक्षण प्रविधि वह है जिसमें छात्रों को तर्क, निर्णय और विश्लेषण करने की शक्ति का विकास होता है। तर्क करने की, रीजनिंग करने की, डिसीजन लेने की, इन सब चीज़ें, ये सब जो क्वालिटीज़ है, डिसीजन लेना, तर्क करना, किसी मुद्दे पर बहस करना, वाद विवाद करना, ये सब क्या है, ये ऐसी प्रविधियां हैं जो उनके मस्तिष्क को डेवलप करती हैं, उनके माइंडसेट को बढ़ाती हैं, मेंटल लेवल की पावर को इंक्रीज करती हैं। ठीक है बात, आगे देखते हैं।
उत्तम शिक्षण प्रविधियाँ कलात्मक होती हैं। जो अच्छी शिक्षण प्रविधियाँ हैं वो कलात्मक होती हैं, वो कलाओं से भरी होती हैं, उनके अंदर कुछ ना कुछ ऐसे गुण होते हैं जो बच्चे उनको जब उस प्रविधि से इंटरेक्ट होते हैं तो वो अच्छे से सीख जाते हैं। ठीक है बात, हमने यहाँ पर विशेषताओं के बारे में क्लियर डिस्कस किया। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं, मैं उसको दूर करने की पूरी कोशिश करूँगी। आपको ये पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से लेके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए और अपनी नोट्स को बनाइए। आगे देखते हैं शिक्षण प्रविधि की आवश्यकता और महत्व। हम कोई टॉपिक पढ़ रहे हैं तो उसकी नीड और जो उसकी इम्पोर्टेंस है वो सब भी समझते हैं, ज़रूरी है। आम भाषा में आम एग्जामिनर को क्वेश्चंस बताने के लिए भी, क्लास में अगर डिबेट चल रहा है, कोई मुद्दा चल रहा है तो उसको भी कंडक्ट, उसमें भी कंडक्ट होने के लिए इन सब चीज़ों के बारे में जानना समझना है, क्योंकि हम इन्हीं चीज़ों के बारे में पढ़ रहे हैं। अगर हम ये जो प्रशिक्षण कर रहे हैं ये हमको इसलिए करवाया जा रहा है क्योंकि जब हम प्राइमरी में जाएंगे, आप सब जब प्राइमरी में जाएंगे तो इन सब चीज़ें ऐसे बच्चे आपको मिलेंगे तो आपको कैसे चीज़ों को टैकल करना है, ये सारी चीज़ें इस प्रशिक्षण के थ्रू आपको सिखाई जा रही है। ठीक है बात, आगे देखते हैं। शिक्षण एवं अधिगम संबंधों को स्थापित करने के लिए शिक्षण प्रविधि आवश्यक है। जो शिक्षण है और अधिगम है, इन दोनों शिक्षण एवं अधिगम का जो रिलेशन है उसको डेवलप्ड करने के लिए, उसको स्टैब्लिश करने के लिए शिक्षण प्रविधियाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नव शिक्षण की नवीन तकनीकियों की जानकारी के लिए भी शिक्षण प्रविधियाँ, जो नई नई चीज़ें, जो नई नई टेक्नोलॉजी आ रही उनकी इन्फॉर्मेशन के लिए भी ये प्रविधियाँ बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि आप जब टाइम टू टाइम जैसे अपने अंदर हैबिट्स को और तमाम चीज़ों को हम चेंजेस ले आते हैं, वैसे हम इन प्रविधियों में भी चेंजेस ले आते हैं समय के अनुसार। ठीक है बात, नेक्स्ट है कि शिक्षण उद्देश्यों का निर्धारण करने में शिक्षण प्रविधियाँ, जो उनके उद्देश्य है, जो उनका एम है, जो उनका ऑब्जेक्टिव है, उसको फिक्स करने के लिए ये शिक्षण प्रविधियाँ हैं कि हम इस प्रविधि से जाएंगे तो यहाँ पहुँच जाएंगे, इस तरीके का यूज़ करेंगे तो यहाँ पहुँच जाएंगे, इस चीज़ को करेंगे तो ये अचीवमेंट पाएंगे। तो ये क्या है कि उद्देश्य को पहुँचने में, उद्देश्य को निर्धारण करने के लिए, बनाने के लिए, सोचने के लिए प्रविधियाँ भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है बात, आगे देखते हैं। शिक्षण को वैज्ञानिक दृष्टिकोण प्रदान करने में शिक्षण प्रविधियाँ सहायक है। हमारी जो शिक्षण है उनको वैज्ञानिक दृष्टिकोण, साइंटिस्ट वाली सोच तक प्रदान करने के लिए प्रविधियाँ इंपॉर्टेंट होती हैं, बहुत आवश्यक होती हैं। शिक्षण प्रविधियाँ कक्षा को प्रभावशाली शिक्षण के लिए ज़रूरी, क्लास में एक इंटरैक्टिव शिक्षण के लिए बहुत ज़रूरी है। इंटरैक्टिव मेथड का मतलब ये है कि बच्चे इंटरैक्ट करें, वो जो शिक्षण हो रहा है उससे खुद को जोड़ पाएँ, खुद सीखने के लिए क्रियाशील रहें, उनका पूरा विकास हो, वो उस चीज़ पे फोकस करें। इन सब चीज़ों की बातों को सोचते हुए शिक्षण प्रविधियाँ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमने यहाँ पे शिक्षा प्रविधियाँ की क्या इंपॉर्टेंट है, विशेषताएं, आवश्यकता क्यों है, महत्व क्या है, इन सब चीज़ों के बारे में जाना।
आगे देखते हैं क्या है। ये इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। मैं बता दे रही हूँ ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। जो इंपॉर्टेंट है वो कंडक्ट करने की पूरी कोशिश मैंने की है कि चीज़ें आपकी क्लियर रहें। कुछ प्रमुख शिक्षण प्रविधियाँ हैं। क्या प्रमुख शिक्षण प्रविधियाँ वो जानते हैं। ये प्रविधियाँ जितनी हैं आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ लेगा कि आपको चार ऑप्शन देगा, बोलेगा कि इसमें से शिक्षण प्रविधि छाटिए, तो बहुत सारे मिलते जुलते ऑप्शन रहेंगे। अब शिक्षण सूत्र भी एक जैसा है, शिक्षण के सिद्धांत भी लगभग एक जैसे लगते हैं, तो उस समय ये पॉइंट से निकलता है कि ये सूत्र था कि सिद्धांत था, तो आपको उसमें से टिक करना। तो ये प्रविधियों से क्या है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपके बहुविकल्पी प्रश्न हैं वो भी बन जाते हैं एक नंबर के। अदरवाइज आपके दो नंबर के तो फिक्स्ड हैं कि कोई ना कोई क्वेश्चन तो आएगा ही, क्योंकि ये एक तरीका है कि कैसे हम अपने शिक्षण को प्रभावशाली बना सकते हैं। तो वो सारी चीज़ों के बारे में आपको ब्रीफ डिस्कशन में दिया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत फोकस्ड होकर बात को सुनिएगा। अब मैं यहाँ पर आपको टॉप इंपॉर्टेंट जो शिक्षण प्रविधियाँ उनके बारे में डिटेल में बताने जा रही हूँ। पहला क्या है, प्रश्नोत्तर प्रविधि, क्वेश्चनिंग टेक्निक। प्रश्नोत्तर प्रविधि से ही इंडिकेट है कि क्वेश्चंस के द्वारा कुछ प्रविधि होगी, कुछ तरीका होगा सिखाने का। वो हम, हम एक एक टॉपिक को डिटेल में जानेंगे। अभी हम यहाँ पे पहले नाम देखते हैं। नेक्स्ट है विवरण प्रविधि, नरेशन टेक्निक। विवरण के थ्रू कुछ टीचिंग को आगे बढ़ाया जाता होगा, प्रशिक्षण दिया जाता होगा। फिर थर्ड है वर्णन प्रविधि, हम किसी चीज़ को वर्णन दे के समझाते होंगे, उसका रूप सामने रखते होंगे। फोर्थ है व्याख्यान प्रविधि, हम उसको एक्सप्लेन करते होंगे, एक्सप्लेनेशन टेक्निक को यूज़ करते होंगे। फिफ्थ है स्पष्टीकरण, हम किसी चीज़ को क्लियरेंस के साथ सामने लाते होंगे। सिक्स्थ है कहानी कथन प्रविधि, स्टोरी टेलिंग टेक्निक है, स्टोरी के थ्रू हम समझाने की पूरी कोशिश करते होंगे, इसका भी इस्तेमाल हम अपनी कक्षा में उपयोग करते होंगे। आगे है यहाँ पे सेवेंथ है निरीक्षण और अवलोकन, supervise the technique on observation technique, supervise करते होंगे या ऑब्जर्व करते होंगे। हम ऐसी प्रणाली का भी यूज़ करते हैं अपने शिक्षण के उद्देश्य तक पहुंचने के लिए। एट्थ है यहाँ पे उदाहरण प्रविधि, इलस्ट्रेशन टेक्निक, एग्जाम्पल टेक्निक के थ्रू भी हम चीज़ों को प्रेजेंट करते हैं, क्योंकि हम किसी चीज़ का एग्जाम्पल जब सामने रखते हैं तो वो चीज़ें जल्दी समझ में आती, वो बच्चा हो या इंसान बड़ा, कोई मैटर नहीं करता है। नेक्स्ट है यहाँ पर नाइन्थ, यहाँ पर है खेल गतिविधि, प्लेवे टेक्निक है, खेल के थ्रू शिक्षण देना, खेल के थ्रू समझाने की पूरी कोशिश करना, ये एक अच्छा मुद्दा, अच्छा पॉइंट है। हम भी बहुत सारी चीज़ों को खेल के थ्रू ही समझते थे। जो जो चीज़ें हमने अपने बचपन में की वही सारी चीज़ें यहाँ पर हमें डिटेल में पढ़नी, ताकि हम जब अब शिक्षण करने, हम जब टीचिंग करने, हम जब टीचर बनकर जाएँ तो बच्चे का अच्छे से अच्छा विकास कर सकें, उनको उनके उद्देश्य तक पहुँचा सकें। ये हमारा उद्देश्य होना चाहिए। दसवां यहाँ पे समूह चर्चा प्रविधि, ग्रुप डिस्कशन टेक्निक, हम ग्रुप में कोई चीज़ को डिस्कस करके काम कर सकते हैं। इलेवेंथ है प्रयोगात्मक प्रविधि, एक्सपेरिमेंट के थ्रू भी हम चीज़ों को सिखा सकते हैं। हर चीज़, कोई भी चीज़, जैसे कोई रूल बनता है या कोई प्रविधि कुछ भी है तो उन चीज़ों का फॉर्मुलेशन किया जाता है ना, एक्सपेरिमेंट किया जाता है, पहले साइंटिस्ट वगैरह जो करते हैं। इलेवेंथ है वाद विवाद प्रविधि, डिस्कशन मेथड के थ्रू भी हम इस चीज़ को अचीव कर सकते हैं। थर्टीन है कार्यशाला प्रविधि, वर्कशॉप टेक्निक, हम इसके थ्रू भी शिक्षण कर सकते हैं। फोर्टीनथ यहाँ पर है भ्रमण प्रविधि, मैंने यहाँ पे टोटल घूम, घूमने के थ्रू बच्चों को घुमाकर, बच्चों को बाहर ले जाकर भी हम चीज़ों से जोड़ सकते हैं, तो ये भी प्रशिक्षण हुआ। मैंने यहाँ पर आपको टॉप फोर्टीन टॉप फोर्टीन प्रविधियों के बारे में बताया। कुछ बुक में आपको शायद हो सकता है कुछ और भी एक दो देखने को मिल जाए, लेकिन आप जब एक से लेके चौदह तक यहाँ पर आप जब समझ जाएंगे तो ये बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है। आपको इनके नाम से ही कुछ चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि इसका मतलब क्या है। बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे टॉपिक नाम से ही क्लियर हो जाते हैं कि इसके अंदर हमें क्या चीज़ देखने को मिलेगी। तो ये रही चौदह आपके सामने सबसे अच्छी और इम्पॉर्टेंट प्रविधियाँ। अब हम इनके बारे में एक एक करके डिवाइड करते हुए पढ़ेंगे। हाँ, ये हो सकता है कि ये वीडियो आपको दो तीन पार्ट में मिले, क्योंकि प्रविधियाँ पढ़ी हैं, क्वेश्चंस आते हैं, तो आपको समझना ज़रूरी है। इसमें इसके एक एक टॉपिक को कम से कम ये मान के चलिएगा, अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है तो आप एक पन्ने में दूर दूर करके जैसे भी जैसे लिखते हो डेढ़ पन्ने आपको पाँच लाइन छः लाइन, एक नंबर का आता है तो कम से कम सात लाइन आठ लाइन लिखिए, और दो नंबर का आता है तो दस लाइन बारह लाइन, तो ऐसे आप लिखिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्वेश्चंस बहुत अराइज होते हैं। ठीक है, बात आगे देखते हैं। सबसे पहली प्रविधि है यहाँ पर प्रश्नोत्तर प्रविधि। पहली प्रविधि है प्रश्नोत्तर प्रविधि। क्वेश्चन की जो टेक्निक थी, प्रश्नोत्तर समझ रहे हैं आप, क्वेश्चन से है। प्रश्नोत्तर प्रविधि का निर्माण एथेंस के प्रसिद्ध दार्शनिक सुकरात ने किया। जो चीज़ इंपॉर्टेंट है मैंने हाईलाइट किया है। अब ये इंपॉर्टेंट है, ये एक क्वेश्चन टेट में पूछा जाता है, सुपर टेट में भी आता है, आपको ऑब्जेक्टिव में डीएलएड में मिल जाएगा। तो एथेंस के प्रसिद्ध दार्शनिक सुकरात ने किया। अब आपसे क्या पूछेगा कि प्रश्नोत्तर प्रविधि का निर्माण किसने किया है या इसके जनक कौन है, तो एथेंस है। कहाँ के हैं? दार्शनिक हैं ये सुकरात के। ठीक है, दार्शनिक सुकरात ने किया था, ये एथेंस के हैं, इसलिए इसे सुकरात प्रविधि भी कहते हैं, इसीलिए इसको सुकरात प्रविधि की। दूसरा क्वेश्चन ये है कि सुकरात प्रविधि किसको कहते हैं, तो आप आंसर में लिखेंगे ऑब्जेक्टिव में कि प्रश्नोत्तर प्रविधि को कहते हैं, तो आपके दो नंबर तो बन जाएंगे एक नॉर्मल से टॉपिक से। ठीक है, आप देखते हैं इसके अंदर क्या है। इस प्रविधि के अनुसार शैक्षिक पाठ्यक्रम को इस प्रकार से रेखांकित किया जाता है। यह एक ऐसी टेक्निक है जिसका यूज़ करके, जिसके अकॉर्डिंग जो शैक्षिक पाठ्यक्रम है, जो शिक्षण का एक पाठ्यक्रम, उसको इस प्रकार से रेखांकित किया जाता है कि छात्र सत्य की जांच कर सकें और उसे अपना लें। वो जो सत्य है, जो ट्रू है, जो ट्रुथ है, उसको फाइंड करें, उसको जांच करें और उसको एक्सेप्ट कर लें। तो ये चीज़ें क्वेश्चन आवर में आती हैं। नेक्स्ट यहाँ पर क्या, जहाँ की सत्य की जांच, हमारा अर्थ ये है कि पाठ्यक्रम ऐसा होना चाहिए जिससे छात्र को कोई भी तथ्य समझने के लिए प्रश्नोत्तर का सहारा लिया जाता है। क्वेश्चंस के थ्रू हम इन चीज़ों को क्लियर करते हैं। अगर कोई डाउट है तो क्वेश्चंस को राइज करना, पुट करना, फिर उस पर बात करना, अगर अगेन है तो अगेन डाउट को राइज करना, ये पाठ्यक्रम को आसान बनाता है और समझने में भी इफेक्टिवफुल होता है। नेक्स्ट यहाँ पर है कि अच्छे प्रश्नोत्तर की विशेषताएं और रूप है। जो अच्छे क्वेश्चंस होते हैं उनकी क्या विशेषता है, उनका क्या फॉर्मुलेशन है, क्या स्ट्रक्चर है, कैसा होना चाहिए। प्रश्न में प्रयोग की गई भाषा और लिपि स्पष्ट होनी। जो क्वेश्चंस है, जो टेक्निक है, जो क्वेश्चन उसकी जो लैंग्वेज है या जो उसकी स्क्रिप्ट है या भाषा या लिपि है, वो स्पष्ट और क्लियर होनी चाहिए, वो सही होनी चाहिए ताकि चीज़ों को समझ सके।
प्रश्न उद्देश्य के साथ संबंधित होने चाहिए। प्रश्न है वो उद्देश्य से रिलेटेड होने चाहिए। ये नहीं कि आप टॉपिक कुछ पढ़ो और पूछो कुछ, आप हिंदी पढ़ रहे हो और पूछो साइंस के क्वेश्चन, ऐसा नहीं है। वो कोई डाउट क्लास हो तो आप पूछ सकते हो, मना ही नहीं है, लेकिन ये है कि जो प्रश्न होने चाहिए वो आपके एम से रिलेटेड होने चाहिए कि हाँ मेरा एम है तो उससे हमको टॉप पाँच क्वेश्चंस पूछने हैं जो मेरे डाउट है। ठीक है, बात आगे देखते हैं। एक प्रश्न में एक ही विचार होना चाहिए। आपका जो एक प्रश्न है उसमें एक ही थॉट्स होने चाहिए, उसका मतलब एक ही आंसर, ये नहीं कि आप उसी में सब चार पांच पूछ लो, ऐसा नहीं है। हर एक प्रश्न का एक विचार होना चाहिए। प्रश्न शिक्षण स्तर के अनुकूल और अनुसार होना चाहिए। प्रश्न जो है, जो क्लास में चीज़ें चल रही हैं, जो टॉपिक चल रहा है, जिस लेवल के आप हैं उसी लेवल का क्वेश्चन होना चाहिए। हाँ ये है कि छोटा मतलब छोटे रहो तो बड़ा सोचो, वो अच्छी बात है, लेकिन ये है कि वो उन आपकी पढ़ाई जो है उससे रिलेटेड हो तो वो ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा फ़िलहाल के लिए। प्रश्नों में क्रमबद्धता होनी चाहिए, सीक्वेंस में प्रश्न होना चाहिए। ये नहीं कि आप डायरेक्ट कोई चीज़ सॉल्व कर रहे हो तो डायरेक्ट उसका आंसर पूछने लगो, ऐसा नहीं है। आप उसकी चीज़ों को जानो कि कैसे क्या चीज़ें हो रही हैं, तो उससे रिलेटेड एक टर्म में एक लेवल से क्वेश्चन होने चाहिए। ठीक है, आगे देखते हैं। अब देखिए प्रश्नों के रूप, यहाँ पर मैंने आपको एक छोटा सा फॉर्म दिखाया है कि क्या कैसे प्रश्न होने चाहिए, कौन से कौन है, या फल ये लोग कौन है, ये कैसे होता है, ये कब होता है, ये क्यों होता है, ये कहाँ होता है। तो ये प्रश्नों का एक है कि बच्चे ऐसे क्वेश्चंस उसके मन में उमड़ते रहते हैं, तो उनका जब डाउट हो तो आप उसको क्लियर करिए, उनको समझाइए, तभी वो अपने एम तक पहुंच सकेंगे। और वो अपने एम तक पहुंचेंगे तो आप ऑटोमेटिकली अपने एम को कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, बात आगे देखते हैं। अब यहाँ पे प्रश्नोत्तर प्रविधि के गुण क्या हैं, जो क्वालिटीज़ है वो क्या है, क्यों इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसी प्रविधि से आता है, इसलिए मैं सबसे ऊपर इसको लिया है। प्रश्नोत्तर का प्रयोग करने से पहले बालक के पूर्व ज्ञान की जांच कर लें। आप जब प्रश्नोत्तर का प्रयोग कर रहे हैं तो सबसे पहले आप बच्चे का जो पूर्व ज्ञान है उसको जान लीजिए कि बच्चा क्या-क्या जानता है, वो किन-किन चीज़ों के बारे में अवगत है, किन चीज़ कहाँ तक उसका जो लेवल है वो इंक्रीज़ हुआ है। फिर आप उससे जोड़ के जब चीज़ों को पढ़ाएंगे तो वो समझ जाएगा। आप साइंस की क्लास पढ़ा रहे हैं तो आप उसको फूल के बारे में बताना चाहते हैं तो पहले आप पूछे क्या बच्चों आपने कभी फूल को देखा है, तो हाँ हो सकता है उसकी बालकनी में लगा हो, उसके गार्डन में लगा हो, उसके घर के सामने लगा हो, हाँ तो वो देखा है तो वो बताएगा कि ये फूल है। ठीक है, हाँ भले वो ये ना बता पाए कि गेंदा है कि गुलाब है, बट ये है कि बता सकता है कि हाँ ये फूल है। कभी-कभी होता है बच्चों क्या आपने रेनबो देखा है, तो वो सतरंग जो कलर है वो बच्चों ने कभी-कभी देखा होता है, तो अब बच्चे हाँ बता सकते हैं कि हाँ सर जी, हाँ मैम, हाँ सर, जिस दिन बारिश होती है उस दिन वो निकलता है देखने। हाँ ये हो सकता है कि वो कलर ना बता पाएँ कि उनमें सात रंग होते हैं, ये ये विबग्योर उनको कहा जाता है, लेकिन ये है कि वो बच्चे ये बता सकते हैं कि ये चीज़ें हाँ हमने देखी थी। फिर आप उनको कलर बता दीजिए पहले ये कलर, फिर ये कलर, फिर ये कलर, फिर ये कलर, तो क्या हुआ, आप उनके प्रीवियस नॉलेज से जोड़कर जब पढ़ाएंगे तो बच्चों को चीज़ें समझ में आएंगी। ठीक है बात, तो ये एक तरीका, ये क्वालिटीज़ होनी चाहिए आप जब क्वेश्चंस के थ्रू पढ़ा रहे हैं या कुछ भी करने जा रहे हैं। ठीक है बात, इस विधि में शिक्षक के साथ साथ विद्यार्थी भी क्रिएटिव रहते हैं। इसमें क्या होता है, टीचर जब क्वेश्चंस पूछता है तो बहुत सारे बच्चे जो है एक्टिव, जैसे आप कोई टॉपिक है तैयार करके गए हैं तो जैसे आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, आप टेट में पढ़ रहे हैं, टेट सुपर टेट के लिए भी पढ़ेंगे, डीएड के लिए फ़िलहाल अभी पढ़ रहे हैं, तो कोई टॉपिक आपने बहुत अच्छा लगा, आपने अभी सी डी पी में ऐसे बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जो बहुत इंटरेस्टिंग है, तो मैं आपको बताऊंगी, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टफुल है, बहुत क्वेश्चन होते हैं। तो कभी कुछ चीज़ें होती हैं माइंड सेट में सेट हो जाती है, तो उनसे जब क्वेश्चन आपको आते हैं तो आप फटाफट कर ले जाते हैं। तो क्या हुआ, आप भी बहुत ही एक्टिव रहते हैं कि इस चीज़ से क्वेश्चन आएगा तो मेरा क्लियर हो जाएगा। तो ऐसे बच्चे, सर ने कोई टॉपिक है दिया था या कोई चीज़ें हैं तो बच्चे उसमें एक्टिव रहते हैं, तो टीचर और बच्चे दोनों एक्टिव, बच्चे से तो रिस्पॉन्स मिलेगा तो टीचर भी एक्टिव रहेगा, और जब बच्चे का कोई क्वेश्चन आएगा टीचर आंसर उसको प्रॉपर देगा तो बच्चा भी खुश रहेगा, बहुत क्रियाशील रहेगा। तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। फिर यहाँ पर है, इस प्रविधि से कक्षा में शिक्षण रुचिकर होता है। ये एक ऐसी टेक्निक है जिसके थ्रू क्या होता है, जो क्लास में जो शिक्षण होता रहता है वो बहुत ही इंटरेस्टफुल हो जाता है, बहुत ही रुचिकर हो जाता है बच्चे के लिए भी, टीचर्स के लिए, जिससे अनुशासनहीनता की संभावना, जब बच्चे एक्टिव हैं, वो सीखना चाह रहे हैं, उनके पास क्वेश्चंस का भंडार लगा हुआ है, तो वो अपने क्वेश्चंस को बारी बारी कर कर पूछेंगे, सीखेंगे। कोई बच्चा किसी सोच से सोच रहा है, कोई बच्चा कुछ क्वेश्चन, हुआ, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जब हमारे सामने आज भी आती है, अरे लगता है अरे ये, ये बात तो मैंने सोची ही नहीं, इतनी दूर के लेवल तक तो हम पहुँच ही नहीं पाए, आज भी होता है। तो वही चीज़ बच्चों के साथ भी होती है। तो ये एक अच्छी बात है, डिसिप्लिन मेंटेन रहती है क्लास में। आगे बढ़ते हैं, अभी हमने उसकी क्वालिटीज़ के बारे में जाना, जो टॉप मोस्ट क्वालिटीज़ अच्छी थी। आपसे ये क्वेश्चन एग्जामिनर पूछता है, मेनली कई बार पूछा गया है, इसलिए बता रही हूँ। अब यहाँ पे हम उसकी डिसिमिलरिटीज़ के बारे में पढ़ेंगे। यह प्रविधि कभी-कभी शिक्षण के अधिगम में बाधक भी बन जाती, कभी-कभी ये जो है ना रुकावट भी क्रिएट कर देती। कैसे? इसमें या यह प्रविधि उच्च शिक्षा के लिए अनुपयोगी होती है, जब बड़ी क्लासेस होती है उनके लिए बहुत दिक्कत होती है, छोटे लेवल के क्लासेस, क्योंकि छोटे बच्चों के पास थाउजेंड्स ऑफ क्वेश्चंस रहते हैं और बड़े बच्चों के पास ऐसा कुछ खास नहीं रहता है। वो पूछते हैं जब उन्हें डाउट होता है, वरना वो बड़े हैं तो वो समझ जाते हैं आसानी से। तो कभी-कभी बहुत दिक्कत, क्योंकि एक साथ सारे बच्चे जो है चलाने लगते हैं, उनके इतने क्वेश्चन रहते हैं, कुछ ऐसे भी फालतू के क्वेश्चन रहते हैं जिससे टीचर परेशान हो जाता है, तो ये भी एक दिक्कत होती है। इस प्रविधि में छात्र समस्त पाठ्य वस्तु का ज्ञान नहीं, अगर आप सिर्फ ये सोचें कि आप क्लास में जाइए और आप पढ़ाइए मत, सारी पीछे की जो एक्सरसाइज रहती है, अभ्यास प्रश्न रहता है, वही करवा दीजिए, बच्चे समझ जाएँ, तो ये भी एक बाधा है, ये इससे पूरा चैप्टर नहीं आएगा, उस बच्चे को कुछ क्लियर नहीं होगा। ठीक है, बात आगे बढ़ते हैं। हमने यहाँ पर प्रश्नोत्तर प्रविधि के गुण, दोष, विशेषताएं, आवश्यकता और महत्व, इन सारे टॉपिक्स को क्लियर किया। I hope आपको ये समझ में आया होगा कि ये टेक्निक क्या थी, क्यों इंपॉर्टेंट थी, मैंने इसको सबसे ऊपर क्यों लिया। अब हम नेक्स्ट यहाँ पे वर्णन प्रविधि के बारे में पढ़ेंगे। ये हमारी आज की दूसरी प्रविधि है, दूसरी टेक्निक है जिसका इस्तेमाल हम अपनी डेली लाइफ में भी करते हैं और अपने स्किल्स हम उसको अपने शिक्षण के दौरान भी इस्तेमाल करते हैं। अब देखते हैं क्या है इसके अंदर। वर्णन प्रविधि वह प्रविधि है, ये एक ऐसी टेक्निक है जिसके अंतर्गत माध्यम से किसी विषय वस्तु या घटना का छात्रों के समक्ष संपूर्ण शाब्दिक चित्र प्रस्तुत किया जाता है। क्या बोल रहा है कि एक ऐसी टेक्निक है, ऐसा मीडियम है जिसके किसी वस्तु, कोई टॉपिक है या कोई घटना है, शब्दों के छात्रों के समक्ष मतलब बच्चों के सामने एक शाब्दिक चित्र जो है, शब्दों का एक स्ट्रक्चर प्रस्तुत किया जाता है, शब्दों का एक सेट सामने रखा जाता है। इस प्रविधि के माध्यम से किसी घटना को, कोई घटना हुए या कोई दृश्य है या कोई नियम है, सिद्धांत को विस्तार पूर्वक वर्णन किया जाता है। इस विधि के माध्यम से कोई घटना है या कोई दृश्य या कोई नियम है या कोई प्रिंसिपल है तो उसको हम बहुत ही विस्तार पूर्व से वर्णन करते हैं बच्चों के सामने। केवल प्रश्नोत्तर या विवरण प्रविधि से ही सारी बातें, सिर्फ प्रश्नोत्तर हो या विवरण टेक्निक से ही सारे बातें जो हैं वो क्लियर नहीं होती हैं। इसमें क्या होता है कि छात्रों के मानस पर यानी कि मानस मानस पर संपूर्ण चित्र नहीं बन पाता। जब आप प्रश्नोत्तर करोगे तो बच्चे जो आप प्रश्न करोगे वही इतना तक सोच पाएंगे, कुछ उनके प्रश्न आएंगे तो वो उतने लेवल तक सोच पाएंगे, लेकिन कोई मानसिक चित्रण उनके मन में नहीं बनेगा। इसके लिए शिक्षक को वर्णन प्रविधि जो है वो ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है, क्योंकि ये उनके अतिरिक्त परिश्रम और तैयारी करनी पड़ती है। इसलिए क्योंकि इसमें फिर अभी तक तो क्वेश्चंस की तरह तो उन्होंने क्वेश्चन मुंह के थ्रू पूछ लिया या लिख के पूछ लिया, लेकिन चित्र की चीज़ें जो होती हैं उन्हें फिर एक फ़ाइल बना के दिखाओ या कोई मॉडल लेके आओ दिखाओ या बच्चों को डायग्राम बनाओ, तो टाइम भी जाता है थोड़ा और फिर मेहनत करनी पड़ती है, ये सारी बातें आ जाती हैं। लेकिन ये इंपॉर्टेंट होता है जब आप चित्र दे के कोई चीज़ सिखाते हैं, बच्चों को कबूतर सिखाया जाता है तो वो का अगर आप उसको सिखाएंगे छोटे बच्चे को तो वो नहीं सीखे, लेकिन वहाँ पर अगर कबूतर का चित्र बना रहेगा तो वो कबूतर सीख जाएगा। और फिर कोई भी पक्षी वो आसमान में उड़ते हुए देखेगा तो यही बोलेगा कबूतर कबूतर, तो वो क्या है उसके दिमाग में वो चाहिए। तो चित्र के इसलिए छोटे बच्चों की जो काखा की बुक आती देखिए वहाँ पे हर एक उनका जो अक्षर रहता है उसके बगल उनका चित्र बना रहता है। तो क्यों बना रहता है? ताकि बच्चे उससे इंटरेक्ट करें, वो रंग बिरंगा चित्र रहता है। इसीलिए छोटे बच्चों की जो क्लास होती है वो देखिए एकदम कलरफुल होती है, खूब गेम्स जो होते हैं कलरफुल, उनकी जो किताबें होती है एकदम कलरफुल होती है, ताकि वो बच्चे क्या हों, एक्टिव रहें और सीख सकें। ठीक है, बात आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट और आज की तीसरी प्रविधि यहाँ पे व्याख्या प्रविधि। अब हम इसके बारे में जानते हैं कि एक्सप्लेनेशन टेक्निक क्या है। आप व्याख्या समझ रहे हैं किसी चीज़ को एलिब्रेट करके समझाना, एक्सप्लेन करना। व्याख्या प्रविधि वह माध्यम है जिसमें विषय वस्तु के कठिन अंशों को सरलता से सरल भाषा में छात्रों के मानसिक रुचि स्तर के अनुकूल गहराई के साथ विश्लेषण करके इस प्रकार समझाया जाता है। इसमें क्या बोल रहा है ये देखते हैं। व्याख्या प्रविधि एक ऐसा माध्यम है, एक ऐसा तरीका है जिसमें विषय वस्तु को जो हमारा सब्जेक्ट है उनके जो कठिन टफ पार्ट हैं उनको बहुत ही आसानी से एक सिंपल भाषा में, जो मातृभाषा होती है बच्चे की पहले वही सिखाई जाती है, मातृभाषा से जुड़ी हुई चीज़ों को सिखाना चाहिए, ये एनसीएफ में भी लिखा हुआ है। और छात्रों के मानसिक रुचि, जो उनकी मेंटल इंटरेस्ट है, जो उनका लेवल है, उनकी गहराई के साथ विश्लेषण करके इस प्रकार समझाया जाता है कि जिससे विषय वस्तु उन्हें अधिक स्पष्ट, सुगम और बोधगम्य लगे।
ये एक तरीका है कि आप टफ चीज़ को जब आसान कर दोगे, कोई एक रास्ता है, एक एम है, वहाँ तक पहुँचने का एक टफ रास्ता, एक सरल रास्ता। आप सरल रास्ते से एक बार ले जाओगे तो बच्चा दूसरे बार खुद जाने की कोशिश करेगा, लेकिन आप टफ पहले में ही टफ का यूज़ कर लोगे तो बच्चा डर जाएगा, नहीं जाएगा, क्योंकि छोटे बच्चे हैं, अभी आपको उनका विकास करना है। तो ये चीज़ें क्या है कि आप ऐसे तरीके को यूज़ करो कि जो स्पष्ट हो, सुगम हो, बोधगम्य हो, बच्चे उससे सीख सकें, इंटरेक्ट कर सकें। ठीक है, बात आगे देखते हैं। विषय वस्तु जितनी जटिल और दुरूह होगी, जितनी टफ और कठिन होगी, उतनी ही प्रभावशाली व्याख्या करने की ज़रूरत होगी। आप जितना वो टफ लेंगे या जितना वो टफ रहेगा, आपको उतनी ही व्याख्या की ज़रूरत होगी, क्योंकि हर एक बच्चे का समझने का लेवल अलग है। किसी को समझ मान लीजिए आ गया किसी तरीके से, लेकिन किसी को नहीं आया, तब आप क्या करेंगे? आपको दूसरे तरीके अपनाने पड़ेंगे। तो यही बात है। व्याख्या प्रविधि का प्रयोग सामाजिक विषय, जो सामाजिक विषय हैं उनके लिए अधिकतर किया जाता है। जो व्याख्या प्रविधि होती है वो एक्सप्लेनेशन की चीज़ें सामाजिक जो सब्जेक्ट रहते हैं उनमें ज़्यादा तथ्यात्मक और सूचनात्मक प्रकरणों के संदर्भ में भाषा शिक्षण में अधिकतर कठिन शब्दों और मुश्किल अंशों और वाक्यों या भावों को पूर्व ज्ञान के आधार पर स्पष्ट करने के लिए प्रयोग किया जाता है एवं गणित तथा ज्ञान के विज्ञान के कठिन संप्रत्यों को बोधगम्य बनाने के सफलतापूर्वक किया जाता है। जो टफ चीज़ें जैसे साइंस है, मैथ है, ये सब टॉपिक जो होते हैं टफ होते हैं, इन्हें टफ वर्डिंग होती है, साइंस में भी टफ वर्ड्स रहते हैं, मैथ में भी रहते हैं, फॉर्मूले फॉर्मूले जो होते हैं वो भी टफ होते हैं, फिर बहुत सारे थ्योरम्स, बहुत सारी चीज़ें होती हैं हर एक सब्जेक्ट में, हर एक लेवल में। हाँ, अभी हम लोग बड़े हैं तो हम लोग को लगता है अरे फर्स्ट सेकंड टेंथ तक क्या है, कुछ नहीं, लेकिन जब हम उस लेवल में थे तो वो हमारे लिए भी टफ था। अभी जो हम पढ़ रहे हैं वो हमारे लिए भी टफ है। अगर ऐसा होता तो एक बार बस बुक देखे और तब तैयार नहीं होता है ऐसा। हर एक लेवल पे वो चीज़ें डेवलप्ड होती है, आप ग्रैस्पिंग पावर डेवलप, तो ऐसे ही बच्चे होते हैं वो तो बहुत ही बालक बच्चे छोटे से हैं, अबोध बालक है, उन्हें क्या पता है, कुछ नहीं है। वो छोटे एक नन्हे वैज्ञानिक हैं, चीज़ों को खोजते हैं, सीखते हैं, उनको तरीका दे दो तो वो चीज़ों को आसानी से सीख सकते हैं। ये एक शिक्षण प्रविधियाँ थी। आज मैंने यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ों को डिस्कस किया। Thanks for watching. आज की जो ये क्लास थी काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। मैंने यहाँ पे जो तीन इंपॉर्टेंट टेक्निक को लिया है, ये टॉप मोस्ट थी। बहुत क्वेश्चन आते हैं, सबसे ज़्यादा प्रश्नोत्तर प्रविधि से आता है क्योंकि काफ़ी अराइजिंग क्वेश्चंस उससे ही क्रिएट होते हैं। आज का जो टॉपिक था काफ़ी इंटरेस्टिंग था, पचास नंबर का पेपर है और अच्छा नंबर आपको दिलाता है, इसलिए बी फोकस्ड होकर इस चीज़ को पढ़िए। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए। सबसे इंपॉर्टेंट काम, कमेंट करना ज़रूर, कमेंट आप ज़रूर करिए ताकि मुझे कोई भी चीज़ का कोई डाउट है आप कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। कोई भी आपको डाउट है आप कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं, मैं उसको दूर करने की पूरी कोशिश करूँगी। हम इसके आगे नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। Thank you so much.